नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में। मैं हूं आपके साथ किरण। नैनीताल की जिलाधिकारी वंदना सिंह की अध्यक्षता में मंगलवार को नैनीताल कैंप कार्यालय सभागार में श्री नंदा देवी महोत्सव 2024 के आयोजन की रूपरेखा तैयार करने के संबंध में बैठक आयोजित की गई। इस दौरान आयोजकों ने राम सेवक प्रांगण मंदिर परिसर में होने वाले कार्यक्रमों की विस्तृत जानकारी सभी को दी और बेहतर बनाने के सुझाव मांगे। बैठक में राम सेवक सभा के महासचिव जगदीश बवाड़ी ने बताया कि नंदा महोत्सव 8 से 15 सितंबर तक आयोजित की जाएगी। उन्होंने बताया कि बीते साल महोत्सव के दौरान डीएसए पार्किंग और कई मार्ग खराब थे, जिस कारण महोत्सव में लोगों को आवाजाही में परेशानी का सामना करना पड़ा था, जिस पर जिलाधिकारी ने लोनिवि अधिकारी को सड़कों को दुरुस्त करने के निर्देश दिए। साथ ही कहा कि 11 सितंबर को सुबह 3 बजे ब्रह्म मुहूर्त में प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी, जिसमें प्राण प्रतिष्ठा में दूर दराज से लोग पहुंचते हैं। उन्होंने सुरक्षा की दृष्टि से पुलिस प्रशासन को नैनीताल समेत आसपास के इलाकों में पुलिस टीम की तैनाती करने के निर्देश दिए और नगर में अतिरिक्त टीम लगाने की बात कही। उन्होंने नगर में ई टॉयलेट भंडारे के दिन पेयजल व्यवस्था को बेहतर करने के निर्देश दिए। उन्होंने स्वास्थ्य विभाग की टीम को डीएसए मैदान के पास चिकित्सा परामर्श और रक्तदान शिविर लगाने को कहा। साथ ही फायर ब्रिगेड और कंट्रोल रूम और विद्युत विभाग की टीम को तैनात रहने की बात कही। जिलाधिकारी ने नगरपालिका के अधिकारियों को 10 दिन के भीतर नगर में खराब स्ट्रीट लाइट को सही करने के निर्देश दिए। साथ ही उन्होंने महोत्सव के दौरान नगर में सज्जा सजावट, नगर में लाइट व्यवस्था और साफ सफाई का विशेष ध्यान रखने की भी बात कही। वहीं नगर में शोभा यात्रा के दिन नैनीताल हल्द्वानी भवाली पंगूट मार्ग में लोगों को आवाजाही में परेशानी न हो, इसके लिए इन मार्गों में शटल सेवा चलाने के लिए परिवहन विभाग को निर्देश दिया। उन्होंने महोत्सव में पहाड़ी उत्पादों के व्यापक प्रचार प्रसार करने को भी कहा। फिलहाल हमारी इस खबर में इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए JJN News. धन्यवाद।